Nothing Phone 2A recently launch हुआ है और Nothing Phones में सबसे बढ़िया फीचर के बारे में मैं इस वीडियो में बात करूँगा जो फीचर अभी आपको सारे Android Phones पर आना चाहिए और यह जो फीचर है एक्चुली बहुती बढ़िया फीचर है और यह जो फीचर है आपका स्मार्टफोन उसको बहुती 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 बहतर बना सकता है और आपको बहुत सरा उप्शन्स भी दे सकते हैं तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा नथिंग फोन टूए में और नथिंग वेस में जो सबसे बढ़िया फीचर है उसके बारे में और अगर आपको टेक रिलेटेट टिप्स और ट्रिक्स चाहिए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस कर दिजेगा क्योंकि मैं ऐसा वीडियो दाता रहूंगा चैनल पर से पहले मैं दिखाना चाहता हूं नथिंग फोन का जो अल्वेज अन डिस्प्लेइ उसके बारे में तो अल्वेज अन डिस्प्लेइ में आप देख सकते हो सिर्फ टाइम डेट और दे नहीं दिख सकते हो और यह अल्वेज अन डिस्प्लेइ में भी दिखाता है तो यह सबसे बड़िया फीचर है इसको कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं और क्या क्या आपका कस्टमाइशन ऑप्शन मिलते हैं उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले नथिंग फोन जब अनलॉक स्क्रीन वीजर्स तो लोग स्क्रीन वीजर्स एक्टिवेट से जाओ आप लोग स्क्रीन से ही आप अक्टिवेट और डियक्टिवेट कर सकते हो तो मैं इस वीजर्स को एनेबल करकर रखाओ अगर मैं इसमें कोई भी वीजर्स को रिमूब करता हो और इतने सारे वीजर्स म add करके रख सकता हूँ और मुझे इतना सारा shortcut मिल जाएगा जैसे compass हो गया torch हो गया airplane mode हो गया quick settings हो गया तो इधर में app का भी मुझे option मिलता है और app का option के लिए मुझे क्या करना है मुझे इधर पर कही पर भी क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद मुझे इतना सारा options मिलेगा जैसे मैं Bluetooth को enable disable कर सकता हूँ बैटरी saver को भी कर सकता हूँ ग्लिफ lights तुनर डिस्टर्ब मोड को कर सकता हूँ और भी बहुत सारा option है और apps में music visualization health connect storage focus mode सारे के सारा options मुझे मिलता है जैसे अभी के लिए auto rotate को मैं इसमें add करता हूँ और मैं lock screen पर जाता हूँ लॉक्स्क्रीन पर जाने पर देख सकता हूँ और यह सब options दिख रहा है और direct मुझे information भी दिख रहा है मुझे अगर auto rotate को enable करना है तो मुझे click करना पड़ेगा और यह tap करना है तो auto screen से ही सब कुछ enable disable कर सकता हूँ और always on display में भी आपको दिखाए देगा क्या हो रहा है क्या नहीं क्या enable है क्या enable नहीं है जैसे मैं अगर disable कर देता हूँ तो फिर से मुझे dotted line दिखाए देगा इसका मतलब यह option आपका disable है मैं अगर photo भी enable करके आपको दिखा देता हूँ क्या always on display में दिखाता है या नहीं तो photo में lock screen widgets में add किया और इधर में आप देख सकता हूँ इधर में मुझे photo जो है add करने का option मिल जाता है तो मैं कुछ photos add करता हूँ जैसे मैं अभी के लिए कुछ wallpaper सी add करता हूँ जो की nothing to air का wallpaper है और add करके मैं इधर इसको enable कर देता हूँ और अभी देखते हैं कैसे दिखता है तो आप देख सकता हो always on display में भी photo दिख रहा है और मैं अगर चाहूँ तो photos को एक एक करके change भी कर सकता हूँ और यह एक्चुल always on display में दिखाए देगा तो always on display में जो photos दिख रहा है यह भी एक बड़ियर बड़ियर feature है और आप इसको enable कर सकता हो nothing OS में तो यही मैं दिखाना वाला था कैसे आप always on display को nothing OS में configure कर सकता हो और यह feature nothing for 2M में भी already available है तो यही बोलके मैं इस वीडियो के end करना चात पर ताभी के लिए बस इतने आपका दिन शुवड़ा है